तो गाईस आज के इस वीडियों हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अपने अधार नंबर के जरीए आप सिंट्रल बैंक आफ इंडिया बैलेंसिंग क्वैरी कैसे कर सकते हैं यहाँ पर आप लोग को बिल्कुल लेगल तरीका बताने वाला हूँ यहाँ पर कोई भी लेगल अक्टिविटी नहीं होने वाला है आप लोग को परशानी कुछ भी नहीं होगा इसमें पढ़ेगा और साथ में एक रेंडबली मुबाइल नंबर का जरूरत यहां पर पढ़ने वाला है तो देखें मुबाइल नंबर कोई भी हो इससे कोई भी फरक नहीं पढ़ता है तो यहां पर मैं यूज कर रहा हूँ अगर आपके पास इसका यूजर आईडी पासवर्ड नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में और सब नंबर दे दूँगा वहां से आप लोग जा करके ले सकते हो लेकिन आईडी का सम्थिंग प्राइस लगेगा तो यहां पर आप लोग देख सकते हो बहुत सारे आपसन आप को मिल जागा देखने के लिए बैलेंस इंक्वारी का मिनी स्टेटमेंट का और साथ में आप लोग यहां पर पैसे निकालने का भी आपसन देख सकते हो तो चलिए मेरे को तो बैलेंस इंक्वारी करके दिखाना है आप लोगों को सेंट्रल बैंक आप इंडिया का तो सिंप यहां पर जो bank है bank आप लोग को easy से select करने के लिए मिल जाएगा यहां पर मेरे पास morfo device है या आप market से कोई यह ने device भी ले सकते हैं जैसे mantra का starter का तो मेरे पास फिलहाल morfo device है तो मैं इसी से scan करके आप लोग को balance inquiry करके दिखाने वाला हूँ और तो चलिए मैं simply अपनी जो भी device है morfo device से अपने smartphone के साथ मैंने connect कर दिया और इसके बाद चलिए यहां पर मैं आप लोग को bank select करके दिखा रहा हूँ सबसे पहले तो चलिए bank पर जैसे click करेंगे तो आप लोग नीचे scroll करेंगे तो आप लोग को central bank आप इंडिया मिल जाएगा या फिर top में आप जाकर के search भी कर सकते हैं तो यहां पर central bank आप इंडिया मैंने select कर लिया है अब इसके बाद इसमें आधार number हमें देना है तो आधार number चलिए हमें मिल जाएगा तो चलिए मैं अधान नंबर यहाँ पर दे रहा हूँ और अधान नंबर देने के बाद एक Mोबाईल नंबर भी देना होगा ज़रूर नहीं है कि जो नंबर आपके bank account में लिक हो वही नंबर दे और यहाँ पर आप कोई भी Mोबाईल नंबर दे सकते हैं तो जैसे ही यहाँ पर थम इसकैन पर कलिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो बायोमेट्रिक मसीन है जलने लगा और थम पर कलिक करेंगे तो जो बैलेंस है यहाँ पर शो करने लगेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बैलेंस यहाँ पर शो करने लगा द तो मैं दोबारा से था मैं इहां पर स्केंट कर रहा हूं तो आप लोग देख पाएंगे कि यहां पर बैलेंस मेरा शोओ हो जारा है तो ठ्रॉड़ा सा यह प्रोसे divire से 52 में सोरी तो यहां पर हाँ थोड़ा सा टाइम ले रहा है तो आप लोग देख पाएँगे कि हाँ पर मेरा बैलेंश atau करने लगा यहां पर टाइम कभी को भी ले लेता है सर्वर की वजह से तो आप लोग को परशान होने की ज़रुवत नहीं है तो यहाँ पर देख सकते हैं कि balance show होने लगा तो गैसी इस तरीके से आप किसी भी bank का जरूर नहीं है कि Central Bank of India का ही किसी भी bank आप यहाँ पर balance inquiry कर सकते हैं मिली statement निकाल सकते हैं इसके अलावा भी आप लोग अन्य कारिक्रम इसमें कर सकते हैं इसे मोबाइल इस जिटियर इस जैसी सर्विस हैं पर फायदा उठा सकते हैं तो इसके लवाब पैन कार्ट भी apply कर सकते हैं train ticket भी booking कर सकते हैं इस application के जरिए तो आई हो कि इस वीडियो से आप लोग को काफी help मिला होगा तो इस चैनल का भी subscribe कर देना वीडियो का like कर देना और share भी कर देना हम लोग मिलते हैं फिर किसी next वीडियो में नए solution के साथ तब तक के लिए bye bye